हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हो? ये देख लीजिए, मैंने कल सोमवार को शाम को बनाई थी साबूदाने की खीर। इसे भी आप उपवास में ले सकते हैं, खा सकते हैं। मैंने भिगोया था एक कटोरी साबूदाना, कढ़ाई में डाला घी और ड्राई फ्रूट्स डाले हैं, इसको भून लेती हूँ। काजू है, बादाम है और मखाने भी हैं, उसे भी भून लेती हूँ। और इसकी अच्छी सी खीर बनाई थी मैंने और सबको बहुत ही पसंद आया था। बहुत ही टेस्टी बना था ये। कभी भी खीर बनाए तो उसमें ऐसे ही भून के डालें तो स्वाद काफ़ी आता है। और फिर मैंने डाला एक चम्मच, छोटे चम्मच से घी और इस साबूदाना को थोड़ा सा भून लेती हूँ हल्का सा। आप इसको चलाते ही रहिए, नहीं तो ये पकड़ेगा। और भूनने से ना स्वाद तो आता ही है और खीर भी बहुत बढ़िया बनती है। इसको तीन चार मिनट मैंने ऐसे ही चलाते हुए भूना है। ये देख लीजिए, जितना आप भूनोगे ना तो फिर ये कढ़ाई छोड़ने लगेगा। अब इसमें मैंने एक लीटर दूध गर्म करके मैंने रखा था, दूसरे बर्तन में मैंने गर्म कर लिया था, वो डाल दिया है। अब इसे अच्छे से चला देती हूँ और पकने के लिए छोड़ती हूँ इसे, ऐसे चलाते हुए। ये देख लीजिए, अच्छे से पक रहा है। सात आठ मिनट हो चुके हैं दोस्तों। जो मखाने हैं वो मैं डाल देती हूँ, बाकी ड्राई फ्रूट्स मैंने कटिंग कर लिए हैं वो भी डाल देती हूँ। ऐसे मखाने डालने से बहुत ही अच्छा भी लगता है देखने में, खाने में भी बहुत अच्छा स्वाद आता है। देख लीजिए, पक रहा है बढ़िया से और बहुत ही झटपट से हो जाता है। अब इसमें मैंने डाला चीनी। अच्छे से चला देती हूँ।
मैंने दूध में ही इलायची डाल के उबाल लिया था, उसे अच्छे से पका लिया था। कभी भी खीर बनाए दोस्तों ना तो घी डाल देती हूँ एक चम्मच। तो आप क्या कीजिए कि दूध को अलग से पका लीजिए। दूध पका रहेगा तो खीर बढ़िया होगी। अगर कच्चे ही दूध में डायरेक्टली बनाओगे ना तो फिर उसमें मज़ा नहीं आता है, क्योंकि साबूदाना जो रहता है उसके वजह से दूध अच्छे से नहीं पक पाएगा। ये देख लीजिए, अभी जितनी ठंडी होगी उतनी ही गाढ़ी बनती है दोस्तों, बहुत ही अच्छी लगती है। उपवास में इसे ज़रूर बनाएं और खाएं, एंजॉय करें। कोई भी उपवास में आप शाम के टाइम खा सकते हो। Bye bye.